फाईव स्टार होटलों की शान ब्रोकली का उतपादन अक्लेरा क्षेतर में शुरू कृशी विग्यान के इंद सेली तकनीकी केती जानकारी महेंगे दाम में बिक रही ब्रोकली जालावाग, बड़े शहरों और फाइव स्टार होटिलों में सबजी और सलाद के रूप में खाई जाने वाली ब्रोकली अब जिले के अकलेरा उपखन क्षेत्र के एक छोटे से गाउंग दतिला में उत्पादित होने से किसान को कम लागत के अच्छा मुनाफ़ा मिल रहा है फूल गोभी की हमशकल में गहरे ग्रीन रंग की ये ब्रोकली अब बड़े शहरों से निकल कर ग्रामींग शेत्रों में भी पहुँच गई है प्रगतिशील किसान जयेंदर सिंग तवर ने बताया कि प्रतिदेन एक हजार रुपे तक का माल बिक रहा है ब्रोकली की जानकारी सोशल मीडिया के माध्यम से प्रचार प्रसार होने पर इसकी डिमांड अब अखलेरा के अतिरिक्त जालावार मुख्याल ऐसे भी उनके पास आ रही है ब्रोकली का अधिक उप्योग बड़े शहरों में अधिक होता है महेंगी होने के कारण इसकी खपत क्रामीन क्षेत्रों में नाम मात्र की है पोशक तत्वों से भरपूर होने के कारण अब इसका उप्योग बड़े शहरों में भी अधिक है एक ब्रोकली का वजन करीब 400-500 ग्राम है बजार में यह करीब 80-100 रुपे किलो तक बिक रही है क्षेत्र में नई सबजी होने का कारण जानकार ही इसकी खरीदारी करते हैं दतिला गाव में अभी 200 फिट के 10 बैड में ही इसका उत्पादन किया जा रहा है ब्रोकली की बुबाई के लिए कोडो पी मीडिया में बीज डालकर पौधे तयार किये जाते हैं इन बीजों को से पौधे तयार होने में करीब 35 दिन का समय लगता है अलग-अलग बैड बनाकर वर्मी कंपोस्ट और जैविक खाद डालकर इसकी रुपाई की जाती है प्रशिक्षन प्राप्तकर नरसरी प्रबन्धन आदी की जानकारी ली थी इसी दोरां ब्रोकली के बारे में भी क्रिशी विज्यान केंद्र जालावार के मार्क दर्शन में यह उत्पादन शुरू किया है जालावार क्रिशी विग्यान केंद्र क्रिशी वैग्यानिक अर्जुन वर्मा ने बताया कि अब ब्रोकली की मांग बड़े शहरों से सामान्य जिलों में भी धीरे-धीरे बढ़ने लगी है बड़े शहरों में इसकी मांग धिक है जो लोग स्वस्थय के प्रती जागरूख है वो सबजी विक्रेता से मांग करते है ग्रामीन क्षेत्रों में किसान ने इसका उत्पादन कर नई पहल की है वही उद्यान वैग्यानिक डॉक्टर अर्विंद नागर ने बताया कि किसान को क्रशी तकनीक के क्षेत्र में प्रशिक्षन दिया था इस तकनीक से किसान अच्छा मुनाफ़ा कम लागत में कमा सकते है खेती भी सामान्य फूल गोबी पत्ता गोबी जैसी है इसी परिवार का हिस्सा ब्रोकली है जो स्वस्थे के लिए भी लागदायक है ये खेती कब से आप शुरू कर रहे हैं?